हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त, तो स्वागत है आपका बेस्ट केयर ऑफ प्रेगनेंसी में। फ्रेंड्स, खूबसूरत दिखना हर लड़की का अधिकार होता है, लेकिन अगर हम बात करें प्रेगनेंसी की, तो प्रेगनेंसी का टाइम एक ऐसा टाइम होता है जब शरीर में बहुत सारे हार्मोन्स एक्टिवेट हो जाते हैं, जिनकी वजह से शरीर पे, हमारी Skin पे, हमारे हेयर पे उसका असर साफ-साफ देखा जा सकता है। इन्हीं में से एक हार्मोन होता है एस्ट्रोजन हार्मोन। एस्ट्रोजन जो हार्मोन होता है, इसका प्रोडक्शन शरीर में ज़्यादा होने लगता है, जिसकी वजह से मेलानिन शरीर में ज़्यादा बनने लगता है और ये हमारी बॉडी में डिपॉजिट होने लगता है, जिसकी वजह से प्रेगनेंसी में Skin डल होने लगती है, ब्लैक सी होने लगती है। कुछ लोगों को प्रेगनेंसी के टाइम शरीर में झुर्रियाँ भी आ जाती हैं और बाकी शरीर में कुछ पार्ट्स ज़्यादा ब्लैक दिखने लगते हैं, चेहरे पे कोई ग्लो नहीं रहता। ये सारी दिक्कतें प्रेगनेंसी में होती हैं, जो कि मैंने भी अपने टाइम पे फेस की थी। आज की इस वीडियो में मैं आपको इस समस्या का समाधान बताऊंगी, क्योंकि आप प्रेगनेंसी के टाइम कॉस्मेटिक्स नहीं यूज़ कर सकते। डॉक्टर बिल्कुल भी मना करते हैं प्रेगनेंसी के टाइम कॉस्मेटिक्स यूज़ करने से, क्योंकि ये जो कॉस्मेटिक्स होते हैं, ये जो बाज़ार में आपको क्रीम मिलती हैं Glowing Skin के लिए, फेयर Skin के लिए, पहले तो ये सारे दावे झूठे होते हैं। कोई भी क्रीम ऐसी नहीं है जो आपके मेलानिन को एकदम से कम कर दे और फिर Skin को एकदम से फेयर कर दे, चाहे वो प्रेगनेंसी का टाइम हो या फिर किसी की भी नॉर्मल Skin हो जिसका कलर डार्क है और वो सोचे कि मैं मार्केट में जो ये बड़ी-बड़ी कंपनी दावे करती हैं ये प्रोडक्ट लगा के मैं एकदम फेयर हो जाऊंगी, तो ऐसा नहीं है। अगर एकदम से फेयर होना है तो उसके लिए हैवी केमिकल्स का Skin पे यूज़ होता है, जिसकी वजह से Skin में कुछ फ़र्क आ जाता है। ये कंपनियों के दावे आपकी Skin टोन को एक या एक टोन फ़र्क ज़रूर ला सकती हैं, लेकिन ये एकदम से फेयर बना दें ये बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। और प्रेगनेंसी टाइम में कॉस्मेटिक्स का यूज़ बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि जब आप ये कॉस्मेटिक्स अपने फेस पे, अपनी Skin पे अप्लाई करते हैं तो ये Skin में एब्जॉर्ब हो जाती है और ये ब्लड के साथ मिल के आपके बच्चे में, ये जो ब्लड है आपका है वही आपके बच्चे में जाता है। तो एक तरह से आप ये केमिकल्स जो आप अपने Skin पे लगा रहे हैं ये आपके बच्चे तक भी जा रहा है, जिसकी वजह से बच्चे की Skin में डिफेक्ट हो सकता है, बच्चे में जन्मजात कोई समस्या हो सकती है। तो इसलिए कभी भी प्रेगनेंसी में कॉस्मेटिक्स का यूज़ नहीं करना चाहिए। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताने जा रही हूँ, ऐसी टिप बताने जा रही हूँ जो कि बिल्कुल भी कॉस्मेटिक नहीं है, जिसका यूज़ आप अपनी पूरी प्रेगनेंसी कर सकती हैं। इसके अलावा जो प्रेग्नेंट नहीं है वो भी नॉर्मली इसका यूज़ कर सकते हैं। ये किन किन प्रॉब्लम में फ़ायदेमंद है मैं पहले आपको ये बता देती हूँ। जिनकी Skin में Dullness है, ग्लो नहीं है बिल्कुल भी, चेहरे पे pimples हैं, चेहरे पे झाइयाँ हैं, पिगमेंटेशन है, या फिर जिन्हें स्ट्रेच मार्क्स हैं, वो सभी इसका यूज़ कर सकते हैं।
इस टिप को मैंने भी अपनी पूरी प्रेगनेंसी फॉलो किया था, क्योंकि मुझे भी बहुत ज़्यादा डल और Skin का सामना करना पड़ा था। बहुत मेरी भी Skin डल हो गई थी, बहुत बेकार सी हो गई थी प्रेगनेंसी के टाइम। तो मैंने ये टिप पूरी प्रेगनेंसी अपने फॉलो की थी और मैं अभी भी करती हूँ, इसलिए ये मैं टिप आपको भी दे रही हूँ। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करिएगा और बेस्ट केयर आफ प्रेग्नेंसी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस करिएगा, क्योंकि यहाँ पे हम आपके सभी सवालों के जवाब देते हैं। ये टिप बहुत बहुत मेरा बढ़िया आजमाया हुआ नुस्खा है, इसीलिए मैं आपको इसको बता रही हूँ। आपको ये टिप रोज़ रात को सोने से पहले करनी है। रात में जब आप खाना पीना खा के फुर्सत हो जाए, सोने से करीब 15 से 20 मिनट पहले अपने चेहरे को अच्छे से वॉश कर लें। वॉश करने के बाद ये कैप्सूल है विटामिन ई का, ये बहुत फ़ायदेमंद है। विटामिन ई को Beauty Vitamin भी कहा जाता है, क्योंकि ये ब्यूटी को इन्हेंस करता है, चेहरे पे ग्लो को बढ़ाता है, Dullness को कम करता है और मेलानिन को भी थोड़ा कम कर देता है। तो इस विटामिन ई के कैप्सूल को ये मार्केट में बहुत कम प्राइस में मिलती हैं, 25 से 30 रुपए में है। ये इवियन टैबलेट हैं। इसके अलावा और भी कई अलग-अलग नाम से विटामिन ई के कैप्सूल्स आते हैं, आप वो भी ले सकते हैं। मैंने ये इवियन यूज़ की है तो मैं इसके बारे में आपको बता रही हूँ, बाकी सब सेम ही होते हैं, कोई ख़ास डिफरेंस नहीं होता किसी में। तो आपको ये विटामिन ई की एक कैप्सूल लेना है, इसको ऊपर से थोड़ा सा कट करके इसमें जेल होता है, ये जेल आपको अपने हथेली पे ले लेना है। इस जेल को आपको अपने चेहरे पे अपनी उंगलियों की जो ऊपर की टिप है इसकी हेल्प से थोड़ा-थोड़ा अपने चेहरे पे टैप टैप करके इसको आपको लगाना है और हल्की सी मसाज देनी है। ये थोड़ी देर में आपकी Skin में एकदम फैल जाएगा और धीरे-धीरे अब्जॉर्ब भी हो जाएगा। क्योंकि ये थोड़ा सा थिक ज़्यादा होता है ये जेल, तो आप इसे एक एलोवेरा जेल की मदद से, अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आप एलोवेरा जेल भी मत यूज़ करिए, क्योंकि प्रेगनेंसी में एलोवेरा पीना या उसको लगाना सही नहीं होता है। तो ये जो बेबी लोशन आता है ना, ये बिल्कुल सेफ़ होते हैं, बेबी प्रोडक्ट्स जो होते हैं। तो आप क्योंकि प्रेग्नेंट हैं तो आपको बच्चे के अकॉर्डिंग आपको देखना है, तो आप ये बेबी प्रोडक्ट ले सकते हैं। बेबी जो लोशन आता है उसको आप थोड़ा सा अपनी हथेली पे ले लें, विटामिन ई की कैप्सूल को कट करके उसका जेल निकाल के आप उसको मिला के अच्छे से अपने चेहरे पे लगा लें, तो वो बहुत अच्छे से पूरे स्प्रेड हो जाएगा, इवनली स्प्रेड हो जाएगा आपके चेहरे पे, आपके नेक पे, आप अपने हाथों पे भी यूज़ कर सकते हैं इसे। लगा के आप इसको अच्छे से मसाज दे दीजिए और इसको सोने से 10 से 15 मिनट पहले लगाना है ताकि ये अच्छे से Skin में अब्जॉर्ब हो जाए। इसके बाद आप सो जाइए, आपको कुछ नहीं करना है, इसको धोना भी नहीं है। आप नेक्स्ट डे जब मॉर्निंग में उठेंगे, जब आप अपना चेहरा देखेंगे तो आपका दिल खुश हो जाएगा, आपकी Skin बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखने वाली है। इसके बाद आपको सुबह उठने के बाद हल्के गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो लेना है। ये है वो टिप। और एक चीज़ मैं बताना चाहूँगी कि जब ये आप टिप स्टार्ट करने वाले हैं तो उससे पहले आप एक अपनी फ़ोटो क्लिक करके ज़रूर रख लीजिएगा, क्योंकि ये टिप फॉलो करने के बाद आप ये 4 से 5 दिन रेगुलर ये टिप फॉलो करिए, उसके बाद आप अपनी एक फ़ोटो और क्लिक करिए और दोनों को जब आप कंपेयर करेंगे ना तो आपको बहुत बड़ा फ़र्क दिखने वाला है। जो आपकी पहले की Skin थी, जो पहले की Skin में आपका ग्लो था और जो बाद में आया है उसमें आपको बहुत बड़ा फ़र्क दिखेगा। ये बहुत फ़ायदेमंद नुस्खा है, मैं आजमाया है, मेरा आजमाया हुआ है और मैं अभी भी ये टिप फॉलो करती हूँ और मुझे इसका फ़र्क बहुत अच्छा दिखता है, इसलिए मैं ये आपके साथ भी शेयर कर रही हूँ। ये कोई कॉस्मेटिक नहीं है, इसीलिए आप अपनी प्रेगनेंसी में इसे ट्राई कर सकते हैं। इसके अलावा जिनके स्ट्रेच मार्क्स हैं वो भी इसे अपनी स्ट्रेच मार्क्स पे लगा सकते हैं। जिनके नाभि के ऊपर प्रेगनेंसी के दौरान जो पूरे पेट में बीचों बीच नाभि के ऊपर और नीचे एक लाइन आ जाती है जिसे लीनिया नाइग्रा कहते हैं, आप उस पर भी इसे अप्लाई कर सकते हैं। आफ्टर डिलीवरी उससे भी ये जल्दी सही हो जाएगी, वो निशान हट जाएंगे। इसके अलावा जिनको पिगमेंटेशन है, जिनके pimples हो जाते हैं चेहरे पे, वो भी इसे ट्राई करें। एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी कि अगर आपको इसे लगाने के बाद कोई इरिटेशन और जलन हो तो फिर आप इसे मत ट्राई करिएगा। वैसे तो ऐसे कोई केसेस होते नहीं हैं, लेकिन कुछ लोगों की Skin सुपर सेंसिटिव होती है तो हो सकता है उन्हें इन सब चीज़ों का फेस करना पड़े। तो अगर ऐसा कुछ हो तो आप इसे अप्लाई ना करें। तो मैं यही कहना चाहूँगी कि इसे ज़रूर ट्राई करिए और क्या इफ़ेक्ट दिखा मुझे भी ज़रूर बताइएगा। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर Skin से रिलेटेड कोई आपकी और भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप प्लीज़ मुझसे शेयर कर सकते हैं, मैं उसका सोल्यूशन आपको ज़रूर बताऊंगी। मिलेंगे हमारे नए वीडियो में किसी नई और ज़रूरी जानकारी के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon, stay happy and stay healthy. खुश रहिए, व्यस्त रहिए और मस्त रहिए।